नारजी की ताजा खुसुर खुसुर को मिस्त ना होने दें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं सन 1927 में गांधी जी ने जिस इस्कूल की परिकलपना की थी, आज वो हर राज्य में इस्थापित होने जा रहा है पुदार इंटरनेशनल स्कूल की रायपूर शाखा में 4500 बच्चे अध्यान रथ हैं लगबग 90 सालों से शिक्षा की अलग जगाने वाले इस स्कूल की भविश्य की योजनाएं राज्य के हर छेत्र में विस्तार की हैं अगर वर्तमान परिवेश की बात की जाए तो पूरे देश में 110 शाखाओं के साथ ये स्कूल संचालित है इसके साथ ही फैकल्टी के चैन में भी स्कूल विशेश ध्यान रखता है और बच्चों के सर्वांगिन विकास के लिए निरंतर प्रयासरत है पोदार इंटरनेशन स्कूल या पोदार एजूकेशन नेटवर्क जो है इसकी स्थापना 1927 में हुई थी मुंबई में और जैसे कि मैंने आपको बताया था थोड़ी देर पहले कि इसके फर्स्ट प्रेजिजेंट जो थे जो इसकी सोसाइटी बनी थी जो इसका औरनेशन जब डिबलफ हुआ था 1927 में तो वो महात्मा गांधी थे मोहंदास करमचन गांधी ये हमारे राश्ट पे था और इसके साथ में बड़े इंडस्ट प्लेस भी जुड़े जमिनलाल बजाज जी और श्री आनंदी लाल पोधार जी ठीक है था उन्हों ने इसकी नीव रख किये कह सकते हैं 1927 में उसके बाद में महाराश्ट में दूसरी जग़ों इनकी इनका एक्सपेंशन हुआ ठीक है अब हम यह कह सकते हैं पूरे महराश्ट में हमने कवर कर लिया है इसके साथ में ही अब हम कह सकते हैं कि हमारे 110 स्कूल है यानि 91 साल नाइंटी वन इयर्स हो चुके हैं इस पोधार इंटरनेशनल स्कूल और पोधार एजूकेशन नेटवर्क रन स्कूल जो है हमारे पूरे इंडिया में जिसमें हमरी आंदरप्रदेश, गुजरात, महराश्टरा और करनाटका, बिहार और पंजाब ये सभी स्टेट हमने कवर कर ली है और आगे आने वले समय में हमारा टारगेट है कि हर साल हम कम से कम 20 या 25 स्कूल खोलेंगे और तीन या चार साल अगले आगामी ती 250 तक हमारा टारगेट है वो हम कवर करें और ये कह सकते हैं कि इस समय हमारे जो ब्रांचेज हैं उसमें 1,35,000 बच्चे पढ़ते हैं और तकरीबन 6,000 से उपर हमारे शिक्षक जो है वो कारेरात है इसके साथ में एड़िन स्टाफ अलग है लेकिन जो 6,000 शिक्षक हैं वो प करें येरली में बदा रहा हूँ आपको ये